What's up guys, this is Guru Mann, not Guru Mann Gaurav. जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे गुरु मान जी के इनिशिएटिव के बारे में। दोस्तों ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, मेरे लिए, हमारी फैमिलीज के लिए, हमारे भारत देश के लिए। दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि आज मैं आपसे एक अपील करने जा रहा हूं जो कि एक FitIndia Movement से रिलेटेड है। दोस्तों आपको बता दूं, आपने गुरु मान का नाम जरूर सुना होगा। हम एक दिल्ली में इवेंट में भी मिले थे और उसमें भी यही बातें हो रही थी। और कल की एक वीडियो जारी में उन्होंने साफ-साफ ये डिसाइड किया है कि अब हमें एक स्टेप फॉरवर्ड लेने की बहुत ज्यादा जरूरत है, जिससे कि मैं बहुत ज्यादा प्रभावित हूं। इसीलिए मैं ये वीडियो लेके आया हूं। इसीलिए दोस्तों आप भी ये वीडियो जरूर देखना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये जो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, इनिशिएट के बारे में करने वाले हैं और इससे क्या बेनिफिट होंगे, हमें क्या बेनिफिट होंगे, आपको क्या बेनिफिट होंगे, उसके बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, ये जो इनिशिएटिव है FitIndia Movement के अंदर है, जिसमें कि एक मास्टर प्लान बनाया उन्होंने, अपने पूरे 10 साल की मेहनत को कंपाइल किया है। उस कंपाइलेशन में उन्होंने बताया है कि हमें एक भारत को फिट बनाने के लिए क्या इंट्रोड्यूस करना चाहिए। सबसे पहले उन्होंने बात करी है 10वीं, 11वीं, 12वीं के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको ये सब्जेक्ट के तौर पे पढ़ाया जाए, एक ऑप्शनल सब्जेक्ट लेके आया जाए, उन पे बर्डन नहीं डाला जाए, एक ऑप्शनल सब्जेक्ट लेके आया जाए जिसमें कि उनको सारी जानकारी दी जाएगी, मेन डिसीज की, फिटनेस की, सारी की सारी जानकारी उनको दी जाए। जैसे कि उसमें जो बहुत चार मेन इंपॉर्टेंट उन्होंने डिसीज ली हैं, जैसे कि कैंसर और डायबिटीज। जैसे कि आपको पता ही होगा हर घर में डायबिटीज हो रही है, तो उसको देखते हुए उन्होंने बहुत जबरदस्त इनिशिएटिव लिया है। तो इसमें वो कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, उन्होंने ये भी एक पूरे के पूरे 500 पेज के मास्टर प्लान में डिसाइड कर दिया है। जैसे कि उन्होंने बताया कि भाई हर स्कूल में हमें ये एक ऑप्शनल सब्जेक्ट लाना पड़ेगा, जिससे कि उनकी मैन पावर्स बचेगी। अगर उनके पास जैसे कि मैन पावर नहीं है गवर्नमेंट स्कूल में या प्राइवेट स्कूल में मैन पावर नहीं है, तो वो अपने ट्रेनर्स को ट्रेंड करके वहां पे एक एक दो दो घंटे की क्लास अरेंज कराएंगे। अगर वो सरकार उनको अफोर्ड नहीं कर पा रही तो अफोर्ड भी वो, वो खुद करेंगे। दोस्तों उन्होंने बहुत ही अच्छी चीजें बताई, बहुत ज्यादा चीजें बताई, जिससे कि मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये इनिशिएटिव आप खुद भी देखना, समझना, उन्होंने जो अपनी वीडियोस में बताया है, सपोर्ट करना। और उन्होंने एक चीज और बहुत अच्छी बताई कि जैसे कि जो हमारे यहां से एथलीट जाते हैं ओलंपिक्स वगैरह में, क्या कमियां रह जाती हैं, क्या खाने पीने की कमियां हैं, क्या कैसे उनको वर्कआउट करना चाहिए और कम से कम हमें कुछ तो पोजीशन लेके आनी चाहिए। इसीलिए उन्होंने एक इसमें भी इनिशिएटिव लिया है जो कि वो बहुत अच्छा लगा। और आप वीडियो देख के समझना कि कैसे कैसे वो इंप्लीमेंट करना चाह रहे हैं, अपनी बात को पहुंचाना चाह रहे हैं। वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मिलना भी चाह रहे हैं इस रिगार्डिंग, लेकिन कोविड की वजह से वो अभी मिल नहीं पा रहे हैं। तो वो जो इनिशिएट है ये 2021 में जरूर मिलेंगे और गवर्नमेंट से बात करेंगे। तो दोस्तों आप उनको सपोर्ट करो, हमें सपोर्ट करो, छोटे यूट्यूबर्स को सपोर्ट करो, जो भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको अच्छी लगे उसको सपोर्ट करो। Thank you so much दोस्तों फॉर वॉचिंग my video.